प्रधानमंत्री मोदी ने बिहार के राजगीर में ऐतिहासिक नालंदा यूनिवर्सिटी के नए कैंपस का उद्घाटन किया है। नालंदा यूनिवर्सिटी पहुंचे पीएम मोदी ने पहले विश्वविद्यालय की पुरानी धरोहर को करीब से देखा।
नालंदा का नवजागरण, ये नया कैंपस विश्व को भारत के सामर्थ्य का परिचय
भारत के minister for external affairs doctor Jaishankar जो हैं वो श्रीलंका पहुंच गए हैं और ये उनका फर्स्ट बायलैटरल विजिट है। सुनने में ये आ रहा है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी भी श्रीलंका पहुंच रहे हैं।
श्रीलंकन प्रेसिडेंट ने ऐलान किया है। अब ये काम होगा और रामसेतु जो इंडिया और श्रीलंका को जोड़ता था उसी जगह पे एक मॉडर्न रामसेतु भी हमको देखने मिलेगा।
ताजा बयान में श्रीलंका के राष्ट्रपति रनिल विक्रमासिंघे ने कहा है कि भारत के साथ जमीन से जुड़ने के प्रस्ताव की व्यवहारिकता का अध्ययन आखिरी चरण में है। ऐसे में इस सप्ताह विदेश मंत्री एस जयशंकर की श्रीलंका यात्रा के दौरान चर्चा होने की संभावना जताई जा रही है।
श्रीलंका को तो इंडिया चला रहा है, इंडिया अपने रुपीस दे के उनके साथ बिजनेस भी अपनी करेंसी से करेगा।
इंडिया को गले लगा लें, इंडिया अगर आपके पास है तो समझे सारा कुछ आपके पास है। भाई उनके लिए इंडिया ऐसा ही है जैसे मैक्सिको के लिए अमेरिका है।
इंडियन ओशन में भारत की पकड़ बहुत ज्यादा मजबूत कर सकता है और साथ ही साथ चाइना के लिए कहीं ना कहीं श्रीलंका से उसको खदेड़ के पीछे हटाने के लिए उसमें बहुत बड़ा कदम इस प्रोजेक्ट का हो सकता है।
भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी साहब अपना इंटरनेशनल योगा डे सेलिब्रेट करेंगे जम्मू एंड कश्मीर श्रीनगर में।
चाइना आपको चैन से नहीं जीने देगा। जब 1967 में नाथुला में जनरल सगत सिंह ने चीनियों को मारा था और दौड़ा दौड़ा के चीनियों को मारा था, तब ये इतने दशकों तक शांत रहे थे। इनके सपनों में आता है जनरल सगत सिंह।
नालंदा यूनिवर्सिटी के न्यू कैंपस के इनॉग्रेशन के मौके पर ये एक हिस्टोरिक मोमेंट था जिसको 17 कंट्रीज के रिप्रेजेंटेटिव्स ने वहां पर देखा और उसमें शामिल हुए। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान का कोई नुमाइंदा उसमें शामिल नहीं था, लेकिन नालंदा यूनिवर्सिटी की तारीख ऐसी है कि पूरी दुनिया उसके ऊपर रश्क करती है।
चालीस फीसद स्कूल पाकिस्तान में कहा जाता है कि उनके पास पीने के पानी का इंतजाम नहीं है। चालीस फीसद स्कूल ऐसे हैं जहां पे दीवारें नहीं हैं। चालीस फीसद स्कूल ऐसे हैं, तकरीबन पचपन हजार बन जाते हैं जहां पे आपके पास बाथरूम की फैसिलिटीज नहीं है। और साठ फीसद स्कूल कहा जा रहा है कि जहां पे अभी तक बिजली का कनेक्शन भी नहीं है।
और आपके ख्याल से कि क्या एक ऐसी बात है कि जो भारत है वो सक्सेसफुली अपने स्टूडेंट्स को आगे लेके जा रहा है और वहाँ का एजुकेशन सिस्टम किस तरह का है, क्योंकि अब बहुत से लोगों को पाकिस्तान में रहते हैं जो हम लोग, हमें बहुत शिकायत है अपने एजुकेशन सिस्टम से कि हम उस तरह के स्टूडेंट्स नहीं निकाल पा रहे जिनकी की जरूरत हो इंटरनेशनल।
ये एक इंडिया के लिए ऐसा हिस्टोरिक मोमेंट रहा जिसमें ये कहा जा रहा है कि ये start of golden era of India है।
क्योंकि नालंदा यूनिवर्सिटी का एक नए कैंपस को इनॉग्रेट किया गया है।
तो ये ये सारे बजटरी इश्यूज बनते हैं। जब हम विफाक से पूछते हैं तो वो कहते हैं कि जी एजुकेशन डिपार्टमेंट तो सारा का सारा डिवॉल्व हो गया, आप सूबों से जाके पूछें।
Hello friends, welcome to our channel. जैसा कि आपने वीडियो में देखा, भारतवर्ष और इतिहास की दो प्राचीन पहचान नालंदा और रामसेतु का पुनर्निर्माण के लिए मोदी जी ने एक ऐतिहासिक कदम उठाने का फैसला किया है। इसी के लिए मोदी जी बिहार और डॉक्टर जयशंकर श्रीलंका पहुंच चुके हैं। मोदी जी की ये पहल भारत के प्राचीन इतिहास को दुनिया के सामने लाने के लिए है, जिससे ये पता चलेगा कि भारत का इतिहास कितना प्राचीन और भव्य है, जो कि प्राचीन समय में भारत कितना विकसित था दर्शाता है। pakistani media ये देखकर आश्चर्यचकित है कि कैसे भारत अपने कल्चर को दुनिया के सामने ला रहा है। आपका इस पर क्या विचार है? आप हमें वीडियो पर कमेंट्स करके बता सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। चलिए वीडियो में आगे चलते हैं।
एक ब्रिज और साथ ही में बनने वाला है पेट्रोलियम पाइपलाइन, जो कि इंडिया और श्रीलंका को जोड़ेगा। आप देख सकते हैं पिछले साल की न्यूज थी 2023 में जब ये आता है। वैसे ही दोस्तों इस साल 2024 में अप्रैल की बात करें तो कोलंबो गैजेट यानी श्रीलंकन अखबार में ये न्यूज और कॉन्क्रीट होता हुआ दिखता है, जब कहते हैं कि अब जॉइंट वर्क शुरू होने वाला है। और अभी रिसेंटली श्रीलंकन प्रेसिडेंट ने ऐलान किया है कि जो स्टडी चल रही थी लैंड कनेक्टिविटी की इंडिया की श्रीलंका के साथ, वो अब फाइनल स्टेजेस में है, यानी कि अब ये काम होगा और रामसेतु जो इंडिया और श्रीलंका को जोड़ता था उसी जगह पे एक मॉडर्न रामसेतु भी हमको देखने मिलेगा। अब दोस्तों ये प्रोजेक्ट इंडिया और श्रीलंका दोनों की ही इकोनॉमी को ट्रांसफॉर्म कर सकता है, क्योंकि काफी ज्यादा अगर आप देखें तो इसके अपॉर्चुनिटीज हैं जो इस प्रोजेक्ट में हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर आप देखें तो ये इंडियन ओशन में भारत की पकड़ बहुत ज्यादा मजबूत कर सकता है और साथ ही साथ चाइना के लिए कहीं ना कहीं श्रीलंका से उसको खदेड़ के पीछे हटाने के लिए उसमें बहुत बड़ा कदम इस प्रोजेक्ट का हो सकता है। किसकी बात हो रही है, आइए आज के इस वीडियो में इसी पर चर्चा करते हैं। तो आप देख सकते हैं न्यूज में है, बिल्कुल आज का न्यूज है, श्रीलंका के प्रेसिडेंट हैं रनिल विक्रमसिंघे, उन्होंने कहा है कि जो फीजिबिलिटी स्टडी चल रही थी इंडिया और श्रीलंका के बीच में लैंड कनेक्टिविटी को लेकर, वो अब आखिरी स्टेजेस में है। दोस्तों कहानी शुरू होती है पिछले साल। टेक्निकली डिमांड तो काफी साल पहले, पहले से था, लेकिन कंक्रीट रूप में जुलाई 2023 में विक्रमसिंघे जी जब भारत आते हैं तो वो कहते हैं कि लैंड ब्रिज बनाया जाना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर मोदी के सामने ये प्रपोजल श्रीलंका के साइड से रखा जाता है और उसके बाद से इस पर अगर आप देखें तो एक जॉइंट स्टडी शुरू हो चुका है।
दोस्तों अगर आप देखें तो यहाँ पे और अब इस पर चर्चा होगी क्योंकि भारत के एमईए एस जयशंकर जी श्रीलंका जाने वाले हैं और अगर आप देखें तो न्यूज में के अनुसार जून 20 यानी अगले ही हफ्ते वो जाने वाले हैं। हालांकि भारत के साइड से अब तक कोई कंफर्मेशन नहीं आया है, लेकिन श्रीलंका का कहना है जून 20 की तारीख तय हो चुकी है। तो इसके साथ अगर आप देखें तो श्रीलंकन ऑफिशियल्स ने कहा है कि इस पर चर्चा अब और अधिक होने वाली है कि इसको कैसे फाइनेंस किया जाएगा। कहा जा रहा है इसमें एशियन डेवलपमेंट बैंक का भी बड़ा रोल होगा। सिर्फ इस प्रोजेक्ट पे ही नहीं, जो कि ये लैंड कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट है जो कि भारत को श्रीलंका से जोड़ेगा, सिर्फ इस पर ही नहीं, आप अगर देखें तो यहाँ पे अन्य कई प्रोजेक्ट भी आने वाले हैं, जिसमें से एक बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है दोस्तों, आप अगर देखें तो मन्नार में, जो कि श्रीलंका के मन्नार में अडानी ग्रुप एक बहुत बड़ा विंड पावर प्रोजेक्ट लगाने वाला है। मन्नार दोस्तों इसी ब्रिज के ठीक पास वाला इलाका है, यहां पे है। जैसे ये ब्रिज आप देख रहे हैं, ये जो Ramsetu है उसके ऊपर बन रहा है और इसी के पास में ये इलाका दोस्तों मन्नार है।
तो फ्रेंड्स, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी बजाना मत भूलिएगा। Thank you.